हेलो डियर स्टूडेंट, मैं हूं आपका राहुल सर और स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप लोगों का ED Academy के यूट्यूब चैनल पर। बच्चों, जैसा कि मैंने ग्रेविटेशन चैप्टर से रिलेटेड जितने भी थियरी है ऑलमोस्ट मैंने कवर कर दिया है। अब बात आती है बच्चों ग्रेविटेशन से रिलेटेड जो है न्यूमेरिकल के, तो न्यूमेरिकल के लिए भी मैंने कुछ न्यूमेरिकल जो है वीडियो में ही बता रखा है आप लोगों को। अब एक आता है बच्चों MOTION UNDER GRAVITY वाले क्वेश्चन, है ना। हालांकि कई जगह ये जो है आपको टॉपिक मोशन के अंदर ही पढ़ा दिया जाता है, लेकिन कई जगह जो है मतलब आपके नाइन्थ में बात करें, एनसीईआरटी के हिसाब से बात करें तो वो आपका ग्रेविटेशन चैप्टर में है। मतलब इसमें होना क्या है, ग्रेविटेशन का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट और बाकी पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट मोशन चैप्टर का लगने वाला है, ठीक है। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बच्चों MOTION UNDER GRAVITY, है ना। किसी भी ऑब्जेक्ट को जब हम वर्टिकली ऊपर फेंकते हैं बच्चों, है ना, वर्टिकली ऊपर फेंकते हैं तो वो आपका ऑब्जेक्ट देखिए ऐसे जब हम थ्रो किए इसको तो ये क्या है, एकदम सीधे जाता है, वर्टिकली ऊपर फेंके और सीधे ही नीचे वापस आता है। तो हो क्या रहा है यहाँ पे, ये जो ऑब्जेक्ट है ये एक स्ट्रेट लाइन पाथ फॉलो कर रहा है ना बच्चों, स्ट्रेट लाइन पाथ फॉलो करके ऊपर गया फिर नीचे भी आया। तो अपन ने स्ट्रेट लाइन मोशन का चैप्टर कवर कर रखा है, तो वही सब थ्योरी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो हो क्या रहा है अपने को, अपने को पता है कि जब भी किसी भी ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ थ्रो करते हैं तो उस, या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट अर्थ पे है तो उसके ऊपर एक फोर्स लगता है, और फोर्स लग रहा है उस ऑब्जेक्ट के ऊपर अर्थ के द्वारा, तो उस ऑब्जेक्ट में क्या आएगा, एक्सेलरेशन आएगा, और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, acceleration due to gravity, small g से रिप्रेजेंट करते हैं। मैंने ये सब चीजें बता रखा है, जिसकी वैल्यू हम लोग 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेते हैं, या फिर इसको अप्रोक्स हम लोग करते हैं 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इजी कैलकुलेशन के लिए, ठीक है। तो यही ये आपका बच्चों क्या है, एक्सेलरेशन होने वाला है, ठीक है। जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट को वर्टिकली ऊपर फेंक रहे हैं या वो फ्री फॉल होके नीचे आ रहा है या कैसे भी आ रहा है, मतलब वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन या डाउनवर्ड डायरेक्शन में मोशन हो रहा है, तो उस टाइम का जो एक्सेलरेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट होता है वो क्या होता है, जी इक्वल 9.8 या ऑलमोस्ट 10। और ये बच्चों क्या है, कांस्टेंट है, है ना, ये कांस्टेंट रहता है और नियर द अर्थ सरफेस। अपन अभी जी की वेरिएशन की बात नहीं करेंगे, तो ये हम बोल सकते हैं कि ये क्या है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, ठीक है। तो यूनिफॉर्मली वर्ड यहाँ पे इसीलिए लिया गया है कि अपन जी को वेरी नहीं मान रहे हैं, यहाँ पे अपन जी को 10 ले रहे हैं, ठीक है। तो अपन बोल सकते हैं कि इसमें जो है फिर कांस्टेंट एक्सेलरेशन वाले जितने भी फॉर्मूले अपन ने पढ़े हैं स्ट्रेट लाइन मोशन में, वो सभी यूज कर सकते हैं। कैसे सर? तो पहले हम लिख लेते हैं v equal u plus A T. अपन को पता है यहाँ पे v आपका फाइनल वेलोसिटी, u आपका इनिशियल वेलोसिटी, a आपका एक्सेलरेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट जो कि कांस्टेंट एक्सेलरेशन होता है, t फॉर टाइम इंटरवल, जितने टाइम के लिए वो ऑब्जेक्ट मोशन में रहता है। ठीक है, दूसरा इक्वेशन हम लोग लिखते हैं s equal U T plus half A T का स्क्वायर। फिर से यहाँ पे s क्या है आपका बच्चों, डिस्प्लेसमेंट। S जो है डिस्प्लेसमेंट है, लेकिन हम अगर स्ट्रेट लाइन की बात करें, अगर ऑब्जेक्ट जो है एक ही डायरेक्शन में मूव किया तो जितना डिस्टेंस कवर करता है वही डिस्प्लेसमेंट भी कवर करता है, है ना। तो अपन कहीं कहीं पे इसको एज ए डिस्टेंस भी यूज कर सकते हैं, किसको, एस को। ठीक है, बाकी यू फिर से आपका initial velocity, t time, a acceleration. ठीक है, तीसरा इक्वेशन देखते हैं v square equal u square plus two A S. ठीक है, टू ए एस। तो यहाँ पे अपन देखो बच्चों, फिर से आपको पता ही है v final velocity, u initial velocity, acceleration a और s डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस बोल सकते हो। तो अब बात कर लेते हैं बच्चों पहला केस। इसमें दो तरीके से हम देख सकते हैं कि जब भी हम किसी भी ऑब्जेक्ट को वर्टिकली ऊपर थ्रो करते हैं, तो वर्टिकली ऊपर थ्रो करते हैं, उसके लिए हम लोग अब इन सब इक्वेशन को चेंज कर लेते हैं डायरेक्ट। ठीक है, कि जो हमको यूज करना है। क्या अपना पहला क्या है, if a body moves upward या थ्रोन वर्टिकली अपवर्ड, तो उस टाइम पे हम लोग जी को नेगेटिव लेते हैं। चलिए आप एक डायग्राम के हेल्प से समझते हैं। ये आपने बच्चों मान लेते हैं ये अपना क्या है, ग्राउंड है। ठीक है, ग्राउंड है, और मैंने किसी भी ऑब्जेक्ट को वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में थ्रो किया विद स्पीड यू. ठीक है, यू यहां पे लिख लेते हैं। मतलब बच्चों जैसे ही आपके हाथ से छूटेगा, उस मोमेंट की बात हो रही है, जैसे आप थ्रो करोगे ऐसे तो आपके हाथ से जैसे ही छूटा तो उस टाइम की जो वेलोसिटी होती है उसी को हम बोलते हैं इनिशियल वेलोसिटी यू। ठीक है, और मान लेते हैं कि ये क्या है, फिर एच हाइट कवर कर रहा है, मैक्सिमम हाइट। और बच्चों क्या मैक्सिमम हाइट आपका, मैं मान लेता हूं कि एच कवर किया इसने, तो मैक्सिमम हाइट पे आपका क्या है, मैक्सिमम हाइट। बच्चों आप बताओ नहीं, जैसे ही आप फेंकते हो किसी भी ऑब्जेक्ट को, जैसे ही थ्रो करते हो you speed से, है ना, तो वो आपके हाथ से छूटेगा तो उसका स्पीड you रहेगा, लेकिन जैसे जैसे ये ऊपर जाएगा उसका स्पीड कम होता रहेगा, कम होता रहेगा। ऐसा क्यों होगा सर? क्योंकि आप देखो बच्चों, जैसे ही वो आपके हाथ से छूटेगा वो स्पीड आपको, ये मैं स्पीड बोल रहा हूं बच्चों, है ना, आप वेलोसिटी भी बोल सकते हो। ठीक है, बस डायरेक्शन हम ऐड कर दे कि यू स्पीड से ऊपर की तरफ, तो यही आपका क्या हो गया, वेलोसिटी हो गया। ठीक है, तो मैं बोल रहा हूं कि यू स्पीड से आपके जैसे ही हाथ से छूटेगा वो स्पीड उसका यू रहेगा, फिर वो धीरे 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 उसका स्पीड घटेगा। क्यों? क्योंकि एक्सेलरेशन जो है बच्चों वो नीचे की तरफ लग रहा है। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो स्मॉल जी है उसका डायरेक्शन क्या होता है, vertically downward toward the centre of earth, है ना, हम लोग पढ़ चुके हैं ये चीज। तो जी नीचे की तरफ लग रहा है, मतलब एक्सेलरेशन अपोजिट है किसके, वेलोसिटी के। और वेलोसिटी के अगर अपोजिट रहा एक्सेलरेशन तो स्पीड लगातार कम होता है, और कम होते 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 एक टाइम पे आएगा जीरो हो जाएगा। कब? मैक्सिमम हाइट पे। तो हम बोल सकते हैं कि मैक्सिमम हाइट पे जो आपका फाइनल वेलोसिटी है बच्चों वो क्या हो जाएगा? जीरो। क्या? जीरो। ठीक है, तो अपन अब ये बोल सकते हैं, मान लेते हैं कि ये टाइम टी लिया होगा इसमें, ठीक है, ऐसा कर, ऐसा होते होते इसको कितना टाइम लगा होगा? टी। तो फिर अब यही सब चीज हम बदल लें तो यहाँ पे हम ऐसे बोल सकते हैं कि ये डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ इसका, तो एस को हम क्या ले सकते हैं? डिस्प्लेसमेंट एज ए एच। ठीक है, ये ऑब्जेक्ट मान लेते हैं मैक्सिमम हाइट एच तक गया तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? एच हुआ। ठीक है, उसके बाद बच्चों हम बात कर लेते हैं एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन यहाँ पे क्या है बच्चों, आप ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ फेंक रहे हो लेकिन जी, जी किधर लग रहा है? नीचे, तो इसीलिए हम लोग एक्सेलरेशन ए जो लेते हैं वो माइनस जी लेते हैं इस बार। ठीक है, यहाँ पे ये नेगेटिव बोला है तो वो किस लिए बोला है? इसीलिए, क्यों? क्योंकि वेलोसिटी ऊपर के तरफ है लेकिन एक्सेलरेशन नीचे है, तो इसीलिए अपन को ए क्या लेना पड़ेगा? माइनस का जी। बाकी आप यू को वही रहने दो, वी को वही रहने दो, टाइम को वही रहने दो। फिर अब बात कर लेते हैं कि अब ये इक्वेशन है वो कैसे चेंज हो जाएंगे। तो आपका पहला इक्वेशन जो हो जाएगा बच्चों वो क्या हो जाएगा, v equal u plus A T है, तो v तो v ही मैंने बोला, u को भी वही लेना है। अब आप देखो a के जगह क्या रखना है बच्चों, माइनस का g, क्या हो गया, माइनस का g और इंटू टी। तो ये हो गया आपका बच्चों पहला इक्वेशन। क्या पहला equation, v equal u minus g t. अब इसके हेल्प से आप डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, दूसरा आप लिख सकते हो क्या, दूसरा देखो फिर से s है तो s को मैंने क्या लिया बच्चों, h। यहाँ पे अब आपका जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो इन टर्म्स ऑफ आप हाइट बोल सकते हो, तो h इक्वल क्या हो जाएगा, u t। फिर से आप देखो g आप लोगे, यहाँ पे भी एक्सेलरेशन आपका क्या है, माइनस का g। फिर से आप g को नेगेटिव लगे तो मैं नेगेटिव साइन पहले ही लिख दे रहा, ठीक है, हाफ जी टी का स्क्वायर। ये हो गया दूसरा इक्वेशन। तीसरा इक्वेशन क्या होगा सर, तो तीसरा मैंने बोला v तो नहीं कुछ करना है, v स्क्वायर u स्क्वायर वो भी, फिर यहाँ पे बस ये दोनों फिर से चेंज हो जाएंगे a और s, तो क्या हो जाएगा v square equal u square, फिर से माइनस का टू ए एच और a के जगह आपका क्या है बच्चों, g। ठीक है, तो क्या हो जाएगा v square equal u square minus two g h. ये क्या है बच्चों, अपवर्ड मोशन के लिए आप अब डायरेक्ट आप याद रख सकते हो। ठीक है, और जब डायरेक्ट आप याद रख सकते हो एज ए ट्रिक, आप फिर इसी फॉर्मूले को यूज करो और डायरेक्ट आपके रिजल्ट आने वाला है। कब, ये ध्यान रख लेना, ये अपवर्ड मोशन के लिए है बच्चों। जब भी आप फॉर्मूले या ट्रिक देखो तो उसको देखो कि वो किस कंडीशन में अप्लाई होंगी। ठीक है, फिजिक्स में ये दिक्कत है, आपका जो थोड़ा सा भी सिचुएशन चेंज हुआ, चीजें आपका जो फॉर्मूला वो वर्क नहीं करेंगे। तो ये, ये फॉर्मूला कभी वर्क करेंगी वर्टिकली अपवर्ड मोशन के लिए, है ना।
फिर अब देख लेते हैं बच्चों कि कोई भी ऑब्जेक्ट को अगर छोड़ा जाए ऊपर से, एच हाइट से छोड़ा जाए या एच हाइट से थ्रो भी करा जाए, है ना, और लेकिन वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में केवल, ठीक है। आप छत से किसी भी ऑब्जेक्ट को वर्टिकली डाउनवर्ड थ्रो किए या वहां से छत से ले गए किसी ऑब्जेक्ट को छोड़े, ठीक है, जैसे ये फ्री फॉल, ठीक है, मेरे हाथ से ये छूटा, तो अब बच्चों जैसे ही मेरे हाथ से छूटेगा तो एट that moment इसकी वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो, इनिशियल वेलोसिटी जीरो। लेकिन जैसे ही ये फिर, अब क्योंकि एक्सेलरेशन नीचे की तरफ है तो इसका मतलब क्या होगा, एक्सेलरेशन है तो वो फिर वेलोसिटी को चेंज करेगा, तो इस बार जो है वेलोसिटी लगातार बढ़ रहा होता है। क्यों? क्योंकि आपका मोशन और जो जी है वो दो मीन्स एक्सेलरेशन है ना, वो दोनों एक ही डायरेक्शन में होते हैं, तो स्पीड अपन बोल सकते हैं कि बढ़ रही होती है, डायरेक्शन क्या होगा, डाउनवर्ड वेलोसिटी फिर आप बोल सकते हो, ठीक है। तो मैं ले लेता हूं एक सिचुएशन कि एक अपने पास एक क्या है, टावर है। अब यहां से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को ड्रॉप कर रहे हो, तो ड्रॉप कर रहे हो बच्चों तो क्या होगा, जीरो, कब ड्रॉप, ठीक है। अब यहाँ पे एच आपका फिर से वही है। अब आप ए क्या लोगे बच्चों, ए आपका क्या हो जाएगा, अब आप देखो बच्चों मोशन भी नीचे के तरफ हो रहा है और एक्सेलरेशन भी नीचे के तरफ है, तो अब आपको क्या लेना पड़ेगा, पॉजिटिव लेना पड़ेगा, ठीक है। जब हम ऊपर की तरफ फेंक रहे थे तो मोशन क्या है, मतलब वेलोसिटी और यू, यू और वी को आपको ऊपर की तरफ लेना है, लेकिन जी एक्सेलरेशन को नीचे की तरफ, इसीलिए वहां पे नेगेटिव लिया। लेकिन अब क्या है, ऑब्जेक्ट मूव करेगा, मतलब यू और वी भी डाउनवर्ड होंगे और एक्सेलरेशन भी डाउनवर्ड, इसीलिए अपन क्या लेंगे यहाँ पे पॉजिटिव, और एस आपका फिर से एच हो जाएगा, ठीक है। फिर वही सब इक्वेशन कैसे बन जाएंगे सर, तो पहला बन जाएगा v equal u plus g t, ठीक है। दूसरा बन जाएगा h equal u t plus half g t का स्क्वायर, ठीक है। तीसरा बन जाएगा v square equal u square plus two g h, okay, ठीक है बच्चों। तो I hope आपको ये सब चीजें समझ में आ गया। अब आप इसको यूज कर सकते हो कब, जब किसी भी ऑब्जेक्ट को वर्टिकली डाउनवर्ड मोशन हो रहा है या फिर आप छोड़ रहे हो, ठीक है। इन सभी इक्वेशन को यूज कर सकते हो। जब छोड़ रहे हो तो ध्यान रखना बच्चों, यू आपका जीरो, आपका यहाँ पे वेलोसिटी जो है जस्ट जमीन से टकराने वाली वेलोसिटी, जमीन से टकराने से पहले वाली वेलोसिटी v होती है, ठीक है। आई होप आपको चीजें समझ में आ रही हैं, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे दो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप इसको याद रखो। क्या कह रहा है कि जब किसी भी ऑब्जेक्ट को वर्टिकली अपवर्ड थ्रो किया जाता है किसी भी वेलोसिटी से, तो वो वापस आपके हाथ से, मीन्स ऐसे आप मानो कि आपने किसी चीज को थ्रो किया, मैंने थ्रो किया, तो अब मैंने जितना, मतलब मैं थ्रो करके वापस कैच कर रहा हूं, तो मैंने जितने हाइट से थ्रो किया है, ठीक है, और वापस उसी हाइट पे मैं कैच करूंगा तो सेम स्पीड के साथ आएगा। मतलब आपके हाथ से जितने हाइट, जितने स्पीड से आपने ऊपर फेंका है उतने स्पीड से ये नीचे आएगा आपके हाथ में, ठीक है। बशर्ते आपको लेवल सेम रखना पड़ेगा, है ना। मान लेते ऐसे थ्रो किया तो आपके जैसे थ्रो किया तो स्पीड क्या होगा, घटते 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 जीरो होगा, फिर वापस आपके हाथ में आते आते बढ़ते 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 फिर जितने स्पीड से आपने थ्रो किया था उतने ही स्पीड हो जाएगा। वेलोसिटी की बात कर लेते हैं तो वेलोसिटी बच्चों बस अपोजिट हो जाती है। आप जब फेंक रहे होते हो तो उस टाइम पे डायरेक्शन अपवर्ड होता है, लेकिन जब आप कैच कर रहे हो तो अब ऑब्जेक्ट किधर आ रहा है, नीचे, तो वेलोसिटी का डायरेक्शन बस चेंज हो जाता है, बाकी उसका मैग्नीट्यूड क्या होता है, सेम होता है। जितने स्पीड से आप फेंक रहे होते हो या जितने मैग्नीट्यूड के साथ आप फेंके होते हो वापस आपके हाथ में आएगा उतने ही मैग्नीट्यूड के साथ, ठीक है। और ये ऐसा कब है बच्चों, कंडीशन है एक, क्या कि जब हम एयर ड्रैग को नेग्लेक्ट कर देते हैं तब, क्या एयर ड्रैग को नेग्लेक्ट कर देते हैं तब, ठीक है। अगर सर एयर ड्रैग रहेगा तब, तो एयर ड्रैग रहेगा बच्चों तो उस टाइम पे ऊपर जो फेंकते हैं तो उसका टाइम कम रहता है और नीचे आते वक्त का टाइम ज्यादा रहता है, ठीक है। आप ये याद रख सकते हो, एसेंट का टाइम कम और डिसेंट का टाइम ज्यादा, ओके, ठीक है। फिर अपन बात कर लेते हैं बच्चों यहाँ पे, फिर टाइम, वही टाइम की बात कर लेते हैं, है ना। टाइम ये मैंने कब बताया, जब आपका एयर ड्रैग था, लेकिन सर एयर ड्रैग नहीं रहेगा तब, एयर ड्रैग नहीं रहेगा तो बच्चों जितने टाइम में वो ऊपर गया था उतना ही टाइम में वो फिर वहां से नीचे भी आएगा सेम हाइट से। तो दो चीजें आप याद रख सकते हो बच्चों शॉर्ट में, क्या कि जितने स्पीड से आप फेंकते हो वापस आपके हाथ में आते आते उतने ही स्पीड हो जाती है, और वो जितने टाइम में ऊपर गया रहता है उतने ही टाइम में भी आपके हाथ में वापस आती है। तो ऊपर जाते वक्त का टाइम और नीचे आते वक्त का टाइम सेम होता है, कब, जब एयर ड्रैग नहीं होता है। लेकिन वही जब एयर ड्रैग होता है तो ऊपर जाने का टाइम क्या है, कम रहता है और नीचे आने का टाइम ज्यादा रहता है, ठीक है। I hope आपको ये सभी चीजें क्लियर हो गई होंगी, ये दोनों पॉइंट आप याद रखोगे बच्चों, ठीक है। अब चलिए एक कुछ एक क्वेश्चन कर लेते हैं, नहीं तो फिर आप बोलोगे सर बस फॉर्मूले पढ़ा के आप निकल लिए, है ना। देख लेते हैं, कह रहा है a stone is thrown vertically upward with an initial velocity u। बच्चों फिजिक्स में सॉल्व करने का सबसे सही तरीका है न्यूमेरिकल, क्या सर, आप गिवन नोट करो। इनिशियल वेलोसिटी इसमें बोल दिया है, आप नहीं भी बोला है बच्चों की, बस ये बोला कि एन ऑब्जेक्ट इज थ्रोन, तो बच्चों आप थ्रो कर रहे हैं तो वही तो शुरुआत वाली ही तो बात किया ना, तो वही आपका क्या हो जाएगा इनिशियल वेलोसिटी, और वो कितना है 40 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। आप ऐसे मान लो कि यहाँ पे थ्रो किया गया, ये आपका ग्राउंड है, तो ये कितने स्पीड से थ्रो किया गया है 40 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। कह रहा है कि taking g as a 10, तो जी की वैल्यू कितना लेता है 10 metre per second square, easy calculation के लिए। कह रहा है find the maximum height reach by the stone, कह रहा है कि ये कितना ऊपर मैक्सिमम जाएगा। अब फिर बच्चों मैंने बोला है मैक्सिमम हाइट तक जाते जाते जो वेलोसिटी होती है फाइनल वेलोसिटी मैक्सिमम हाइट पे क्या होता है, जीरो, ठीक है। तो अब रख देते हैं, v आपका फिर मिल गया है ना, ये दिया नहीं है, आपने को समझना है। मैक्सिमम हाइट बोला, इट मींस कि वहां पे फाइनल वेलोसिटी जीरो, ठीक है। और आपसे पूछा क्या है, h पूछ दिया है। ओके चलिए निकालते हैं कैसे। अब आप देखो बच्चों, v, g और h, इन सबसे रिलेटेड कौन सा फॉर्मूला याद आ रहा है, सोचिए वीडियो पॉज करके, याद आ गया इक्वेशन थ्री, ठीक है। अब बच्चों ये क्या है, अपवर्ड मोशन है, है ना, आपने थ्रो किया है तो अपवर्ड मोशन के लिए मैंने बताया आपको, डायरेक्ट आप ये इक्वेशन यूज कर लो। क्या डायरेक्ट आप यूज कर ले, है ना, या फिर आप ऐसे समझ सकते हो कि आप ऊपर की तरफ फेंकोगे चीजों को तो यू आप अगर ऊपर की तरफ पॉजिटिव लिए हो तो जी को फिर नेगेटिव लेना पड़ेगा, है ना। तो क्या आ जाएगा, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ v square equal u square minus two g h. अब आप रख दो इसमें वैल्यू बच्चों, तो v की वैल्यू जीरो, यू स्क्वायर मतलब बच्चों फोर्टी का स्क्वायर है ना, तो फोर्टी इंटू फोर्टी वो कितना आ जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड। जिसको नहीं समझ में आया वो फोर्टी इंटू फोर्टी बगल में कर ले, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ठीक है। फिर यहाँ पे टू इंटू जी, जी की वैल्यू बच्चों मैंने बोला टेन, मैंने नेगेटिव ले रखा है पहले ही, ठीक है, तो इसलिए आप फिर से नेगेटिव मत कर लेना, नहीं गलत हो जाएगा, है ना। मैंने बोला कि ये आपका डिराइव्ड फॉर्म में ही है। तो अब क्या करो बच्चों, ये आप देखो ये तो जीरो है, अब मैं क्या कर रहा हूँ two into ten into h, ये पूरा टर्म क्या हो जाएगा ट्वेंटी एच, और उसको ले आके इधर रख लो, ठीक है, प्लस हो जाएगा। अब कई बच्चे क्या करते हैं ट्वेंटी एच को इसमें से सोलह सौ में से माइनस करके फिर वो क्या कर लेंगे फाइव हंड्रेड एटी कर लेंगे। अब वो इसमें से माइनस कर देंगे। बच्चों आप जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा ट्वेंटी एच। अब बताओ बच्चों एक नंबर में से, एक नंबर में से ये अननोन क्वांटिटी कैसे माइनस हो सकता है, तो आप मत करना ऐसी गलती, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी एच इक्वल सिक्सटीन हंड्रेड। अब बताओ बच्चों एक जीरो से जीरो कट गया, या फिर चलो डिवाइड में भेज देते हैं, एच अपने को बस चाहिए, तो क्या हो गया सिक्सटीन हंड्रेड डिवाइडेड बाई ट्वेंटी, तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, फिर वन सिक्सटी अपॉन में टू दैट इज एटी मीटर। इसका मतलब बच्चों ये कितने हाइट तक जाएगा मैक्सिमम, ये मैक्सिमम एटी मीटर तक जाएगा। फिर ये कह रहा है बच्चों what is the net displacement and total distance cover by the stone, है ना, कह रहा है नेट डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बताओ। तो बच्चों जब आप किसी भी ऑब्जेक्ट को फेंकोगे और वापस आपके हाथ में आएगा तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, इनिशियल और फाइनल पॉइंट सेम हुआ टोटल, तो नेट डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ बच्चों जीरो। ये जाएगा वापस, मतलब ये जाएगा ऊपर फिर वापस इसी पॉइंट पे आएगा, सेम पोजीशन पे आए, इनिशियल और फाइनल पोजीशन सेम, मतलब डिस्प्लेसमेंट जीरो। तो मैं लिख दूं यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट आपका क्या हो गया बच्चों, जीरो हो गया।
जीरो मीटर, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो जाएगा वापस इसी पे आ जाए। अब बच्चों अब बताओ कि डिस्टेंस कितना कवर करेगा, तो बच्चों ये जाएगा 80 मीटर ऊपर जाएगा, वापस 80 मीटर आया, तो मैंने क्या बोला, डिस्टेंस तो सिंपल आपका ऐड हो जाता है, 80 जाएगा 80 आएगा, तो कितना हो गया डिस्टेंस, तो डिस्टेंस हो गया आपका 160 मीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, a ball is thrown vertically up, फिर कह रहा है return to the thrower after 10 second, है ना। किसी बॉल को वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में फेंका गया और वो 6 सेकेंड बाद उस आदमी के हाथ में वापस आ जाता है। तो चलिए मान लेते हैं कि यहाँ से फेंका गया होगा और ये 6 सेकेंड बाद वापस आ गया। तो मैंने बोला बच्चों टोटल टाइम कितना लिया इसने, 6 सेकेंड। तो इट मीन्स बच्चों आपको मैंने बोला कि जितने टाइम वो ऊपर जाता है उतने ही टाइम में वो नीचे आता है। और बच्चों यहाँ पे बोल नहीं रहा है कुछ एयर की बात, तो आपको एयर ड्रैग को इग्नोर करना है। अगर एयर ड्रैग को जिस बार कैलकुलेट मीन्स कैलकुलेट करना पड़ेगा, है ना, या फिर इग्नोर नहीं करना है, तो वो बोलेगा एग्जाम में, ठीक है। लेकिन ऐसा बच्चों नाइन्थ में तो नहीं आने वाला है, इलेवेंथ में मिल सकता है आपको, ठीक है। तो अभी के लिए आप टेंशन फ्री रहो, आपके लिए अभी के लिए एयर ड्रैग नहीं है। तो 3 सेकंड में ये ऊपर जाएगा, है ना, अपन वैसे बोल सकते हैं कि 3 सेकंड में ऊपर गया और फिर 3 सेकंड में नीचे आया, ठीक है, क्लियर है। तो अब कह रहा है कि the velocity with which it was thrown, तो आपको बताना है कि ये कितने वेलोसिटी के साथ फेंका गया होगा। तो अपन देख ले बच्चों कि कितने वेलोसिटी, तो ये क्या करेगा, जैसे ही बच्चों ये आपके हाथ से छूटेगा, ये क्या होगा, वेलोसिटी इसका डिक्रीज होते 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 फाइनली वेलोसिटी कितना हो जाता है बच्चों, जीरो, ठीक है। और आपसे क्या पूछ रखा है, यू। तो अब बताओ बच्चों आपको यू पूछ रखा है, v जीरो है, है ना, और टाइम कितना ले रहा है बच्चों, 3 सेकंड में ये हो रहा है, और g आपको क्या लेना है बच्चों, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो अब आप क्या कर सकते हो बच्चों, अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये कौन सा इक्वेशन अपवर्ड डायरेक्शन में है, तो आप डायरेक्ट पहला वाला इक्वेशन यूज कर सकते हैं ना, v, u, एक्सेलरेशन और टाइम, ठीक है। ये चारों से रिलेटेड कौन सा फॉर्मूला है, पहला देखो बच्चों मैं डायरेक्ट यूज कर ले रहा हूँ, v equal u minus g t, है ना, एक बार और मत माइनस कर देना, है ना, ये आपका डायरेक्ट है अपवर्ड डायरेक्शन के लिए, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, वैल्यू रखो, v जीरो हो गया, u आपको निकालना है, g कितना है बच्चों 10, और कितने सेकंड में 3, तो ये 10 इंटू थ्री थर्टी होगा और ये इधर आ जाएगा, तो माइनस के बजाय इधर आके प्लस हो जाएगा, तो u इक्वल डायरेक्ट आ गया बच्चों 30 मीटर पर सेकेंड, मतलब ये कितने स्पीड से फेंका गया था, 30 मीटर पर सेकेंड के स्पीड से थ्रो किया गया था, ठीक है।
आई होप आपको ये चीज क्लियर हो गया होगा, है ना। फिर कह रहा है कि the maximum height it reaches, अब आपको बताना कि ये कितने मैक्सिमम हाइट तक पहुंचा होगा, तो एच की वैल्यू निकालना है, ठीक है। अब आपको एच निकालना है बच्चों, तो आप बताओ ना तीन सेकंड में ऊपर पहुंच रहा है, ठीक है, तो आप निकाल सकते हो। अब तो आपको यू भी पता है, ठीक है, तो आप पहला इक्वेशन भी यूज कर सकते हो और तीसरा भी कर सकते हो, क्योंकि तीसरे वाले में भी एच आता है, ठीक है। तो आप बोलो, आप चलो मैं तीसरे से कर दे रहा हूं, आप दूसरे वाले से मुझे बताना, ठीक है। तीन सेकंड में कितना ऊपर जाएगा ये आप निकाल सकते हो, तो वो दूसरा वाला यूज कर सकते हो। बाकी मैं पहले वाले से ही कर रहा हूं कि आप चलो बिना टाइम को निकालें। तो अब आपको यू पता है कितना, थर्टी, एच आपको निकालना ही है, वी आपका जीरो हो रहा है और जी फिर से बच्चों टेन लेना है और ये डाउनवर्ड है, तो मैं डायरेक्ट डाउनवर्ड डी जी आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगता है, लेकिन आपने फेंका ऊपर की तरफ, तो इसका मतलब जो इक्वेशन लिखने वाला है वो नेगेटिव है, V square equal U square minus two G H. फिर से आप रख दो यहाँ पे जीरो, बच्चों थर्टी का स्क्वायर, तो थर्टी का square thirty into thirty that is nine hundred, तो नाइन हंड्रेड हो गया, माइनस टू इंटू जी मतलब टेन इंटू एच। फिर से वही आप ट्वेंटी एच को इधर ले आओ, तो ट्वेंटी एच इधर आ गया, प्लस हो गया और ये नाइन हंड्रेड आ गया, ठीक है। फिर एच बराबर आपका क्या आ जाएगा बच्चों, एच बराबर नाइन हंड्रेड डिवाइडेड बाई ट्वेंटी, और ये आपका कितना आ जाएगा, जीरो से जीरो कट गया और नाइन्टी अपॉन में two that is forty five metre. तो एच आ गया आपका कितना बच्चों, फोर्टी फाइव मीटर, ठीक है। तो आई होप आपको अब चीजें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। तो आपको मैक्सिमम हाइट भी मिल गया कि कितने हाइट तक जाएगा, ठीक है। अब कह रहा कि इसका पोजीशन बताइए फोर सेकेंड बाद, तो फोर सेकेंड बाद आप बताना है, तो आप बच्चे कॉमन सेंस से भी बता सकते हो कि ये तीन सेकेंड में ऊपर गया है, है ना, फिर ये एक सेकेंड में कितना आएगा वही हम कैलकुलेट कर लें, है ना। तो तीन सेकंड तो इसको बस बच्चों क्या है ऊपर जाने में लग गया। अब बच्चों यहाँ और चार सेकंड बाद पूछा है कि फेंकने के चार सेकंड बाद बताओ, फेंकने के छह सेकंड बाद तो वो वापस हाथ में आ जा रहा है, तो इसका मतलब तीन सेकंड में ऊपर जाएगा, तीन सेकंड में नीचे आएगा। तो मैं क्या करूं, मैं ऊपर जाने वाले पार्ट को भूल जाऊं, मैं बस ये वो देख लूं, क्योंकि तीन सेकंड में तो वो ऊपर गया है, बस मैं ये देख लूं कि एक सेकंड में वो कितना नीचे आएगा, बस वही वाला पार्ट मैं कैलकुलेट कर लूं तो अपने को पता चल जाएगा कि ये डिस्टेंस कितना है, क्योंकि अपने को टोटल तो पता चल गया, टोटल कितना है, टोटल हाइट 45 मीटर है, है ना। अगर अपने को ये पता चल जाए तो मैं ये निकाल सकता हूँ, ठीक है। तो कैसे कर सकते हैं अपने को बच्चों, हमको निकालना है एच कि कितना हाइट वो नीचे आएगा, कब, जब आपका बच्चों ये नीचे गिर रहा होगा, है ना, पहले जाके ये जीरो होगा, फिर वहां से फिर नीचे गिरना शुरू होगा, तो उस टाइम पे यू कितना होगा, अब ड्रॉप होगा ना, तो यू क्या होगा, जीरो, ठीक है।
जिसको जिसको नहीं समझ में आएगा वो कमेंट बॉक्स में बताएगा। आप फेंक रहे हो वो वापस फिर गिरते वक्त दूसरे बार में आपका यू क्या होगा, जीरो, ठीक है। अब अपने को एक सेकेंड के अंदर का बस चाहिए, क्योंकि तीन सेकेंड में तो वो बस ऊपर ही गया है, है ना। तो एक सेकेंड हो गया और जी को फिर से टेन लेना है। तो फिर अब आप देखो ना एच यू टी जी, इनसे रिलेटेड कौन सा फॉर्मूला है, तो H equal U T plus half G T square. Sir plus क्यों ले लिया? अरे बच्चों मैंने बोला कि आप पहले पार्ट को भूलो, तीन सेकंड में वो जो गया उसको भूलो, बस आप नीचे गिरते वक्त वाला देखो ना। तो नीचे गिरते वक्त तो जी क्या है, डाउनवर्ड डायरेक्शन है ना, और नीचे ही आ भी रहा है तो जी क्या होगा, पॉजिटिव। अभी तो बताया ना यार। तो यू आपका जीरो बच्चों, तो एच ये zero plus one by two है ना, जी आपका टेन हो गया, और एक सेकेंड में तो एक सेकेंड का स्क्वायर हो गया। अब बच्चों ये क्या हो गया आपका, जीरो को तो भूल जाओ, कई बच्चों इसको जीरो को भी बार बार नीचे लिखते रहते हैं, यहाँ पे फिर से जीरो लिखेंगे। अरे यार जीरो इसके साथ जुड़ेगा तो वो, वो तो हट जाएगा ना, बस यही बचेगा क्वांटिटी ना। तो टू फाइव जा टेन, ये फाइव आ गया, फाइव इंटू वन का square one that is five metre. तो इसका मतलब वो कितना एक सेकेंड में कितना नीचे आया, फाइव मीटर नीचे आया है एक सेकेंड में। और ये टोटल है बच्चों कितना, फोर्टी फाइव, टोटल कितना है forty five metre, total height forty five metre. और एक सेकेंड में ये यहाँ पे बस पांच मीटर नीचे गिरा, तो अपने को ये निकालना है तो क्या हो जाएगा, फोर्टी मीटर। तो इसका मतलब वो चार सेकेंड बाद जमीन से चालीस मीटर दूर या चालीस मीटर ऊपर था, ठीक है। तीन सेकेंड में वो पैंतालीस मीटर पे गया, फिर एक सेकेंड में वो पांच मीटर नीचे आ गया, ठीक है। तो ये अब ये ग्राउंड से कितना है, फोर्टी मीटर, और ये फिर एकदम आपके हाथ में आ जाएगा तो फिर क्या हो जाएगा, जीरो ग्राउंड से उसका डिस्टेंस, ठीक है। अब सर कब से आप अपवर्ड वाला ही बता रहे हो, डाउनवर्ड वाला बताओ, है ना, कि डाउनवर्ड कोई ऑब्जेक्ट गिरेगा। तो इसमें तो था थोड़ा सा बच्चों ना, मैंने डाउनवर्ड वाला भी तो लिया। अब देखो यहाँ पे कह रहा है stone is release from a top of a tower of height इतना, तो आपका टावर है बच्चों, वहां से एक ऑब्जेक्ट को ड्रॉप किया गया और टावर का हाइट कितना है, सिक्सटी, नाइनटीन पॉइंट सिक्स मीटर, ठीक है। अब यहाँ पे बच्चों देखो आप, ये हो गया यू, क्योंकि ड्रॉप किया गया ना, ध्यान दो ना बच्चों, रिलीज्ड या ड्रॉप्ड, तो ये यू क्या हो गया, zero. Calculate its final velocity just before touching the ground. तो मान लेते हैं कि ये ऑब्जेक्ट अब आपका गिरा बच्चों, ये आएगा आएगा, तो जस्ट ग्राउंड से हिट करने से पहले वाली ही वेलोसिटी आपको चाहिए, ठीक है। और ये एच आपका है, है ना। तो अब देखो बच्चों यू वी एच और फिर आपका जी आपको पता ही है ना। यहाँ पे बच्चों ये 19.6 लिया तो आपको 9.8 लोगे तो ज्यादा सही रहेगा, है ना। सर कैसे पता चल रहा है बच्चों, कई जगह आपको नहीं दिया रहता है, अगर आपको प्रॉपर अगर ये एग्जाम में आएगा ना तो ये आपको देगा, ठीक है। ये बुक वगैरह में नहीं लेते हैं, कई बार नहीं देते, वो बार बार नहीं लिखते सेम चीजों को। तो अब देख ले बच्चों ये क्या है, डाउनवर्ड डायरेक्शन की बात कर रहे हैं, तो ऑब्जेक्ट भी नीचे आएगा और जी भी नीचे, तो सब चीज प्लस, तो v square equal U square plus two G H, है ना।
जिन बच्चों को आ रहा है तो वो वीडियो पॉज करके पहले अटेम्प्ट कर ले, फिर उसके बाद वीडियो को कंटिन्यू करें, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका, v आपको चाहिए, u स्क्वायर, u कितना है, जीरो है सर, टू इंटू जी कितना है बच्चों नाइन पॉइंट एट, और यहाँ पे फिर आपका नाइनटीन पॉइंट सिक्स हो गया। तो v स्क्वायर इक्वल आके आपका आ गया बच्चों। यहाँ पे आप देखो बच्चा two into nine point eight into nineteen point six है ना। अब बच्चों two into nine point eight कर लो तो क्यों कर रहे हैं सर, अब कई बच्चे इसको सॉल्व करेंगे बड़ा अजीब तरीके से, लेकिन जिसके पास दिमाग है बच्चों तो वो थोड़ा अच्छे तरीके से सॉल्व करेगा। अब आप देखो बच्चों we square equal क्या है नाइनटीन पॉइंट सिक्स इंटू नाइनटीन पॉइंट सिक्स, तो अब आप बच्चों स्क्वायर को उधर भेजोगे तो आपका क्या हो जाएगा, रूट, मैंने बता रखा है। जैसे आप इधर कोई भी चीज रहता हो मल्टीप्लाई में उधर भेजते हो तो डिवाइड में, इसी तरह इधर स्क्वायर है तो उधर भेजोगे तो स्क्वायर रूट हो गया। अब बच्चों आप देखो ना ये क्या होगा, पेयर बन गया, और स्क्वायर रूट से जब बाहर निकलेगा तो क्या एक पेयर बाहर आते हैं, इस पेयर में से एक बाहर आ जाता है। तो इसका मतलब बच्चों आपका वेलोसिटी क्या होगा, जस्ट बिफोर हिटिंग क्या हो जाएगा नाइनटीन पॉइंट सिक्स मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और डायरेक्शन पूछे तो डाउनवर्ड, वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन है ना, ये आपका इस, उसका वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड है और डायरेक्शन डाउनवर्ड, ठीक है। अब बच्चों बहुत क्वेश्चन मैंने कर लिया, अब आपको घर पे करना है, ठीक है। ये क्या है, चलो मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ, नहीं तो आप बोलोगे कि आपने सर कुछ बताया नहीं। कह रहा है कि a stone is allowed to fall from a top of a tower of height hundred metre. तो मैं मान लेता हूं बच्चों ये यहां से क्या है, अलाउड टू फॉल है ना, तो फॉल के लिए बच्चों यू क्या होता है, जीरो, और ये कितना है, हंड्रेड मीटर है बच्चों, ठीक है। और कह रहा है बच्चों कि एट द सेम टाइम, उसी टाइम पे another stone is projected vertically upward, इसी टाइम पे एक और जो है क्या होगा, स्टोन को थ्रो किया जाएगा वर्टिकली अपवर्ड। अब क्या होगा, तो ये ऊपर, ये एक नीचे आ रहा है और दूसरा ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो अब पूछ रहा है कि विथ वेलोसिटी 25 मीटर पर सेकेंड, और ये दे रखा है बच्चों कितने स्पीड से फेंका गया है, 25 मीटर पर सेकेंड, इसका इनिशियल वेलोसिटी दे रखा है, ठीक है। और कह रहा है कि कैलकुलेट व्हेन एंड वेयर, कह रहा है कि कब और कहां पे ये दोनों जो है मिलेंगे। तो बच्चों आप देखो ना ये क्या होगा, ऊपर मीन्स नीचे आएगा और ये ऊपर जाएगा। तो मैं मान लेता हूं कि ये कहाँ पे है, इतने पॉइंट पे ये मिल रहे हैं। तो आप मान लो कि ये ऊपर से एच हाइट पे मिल रहे हैं, है ना, ऊपर से एच हाइट पे ये दोनों मिल रहे हैं, कितने, टी टाइम बाद, क्या एच हाइट नीचे ऊपर से और टी टाइम बाद। तो बच्चों ऊपर से एच हाइट है तो नीचे से क्या हो जाएगा सर, ये टोटल हंड्रेड है, ठीक है, टोटल कितना है हंड्रेड, और ये वाला बस जो आपका एच है, तो आपको ये चाहिए तो क्या कर लोगे, हंड्रेड माइनस एच, ठीक है, तो ये आपका हो गया नीचे से। तो अब बच्चों आप इसका देख लो, ये अगर इनको मिलना है, किसी भी ऑब्जेक्ट को मिलना होता है तो बच्चों दोनों स्टार्ट तो सेम टाइम पे हो रहे हैं, तो इसका मतलब जितने टाइम में ये एच हाइट नीचे आएगा उतने टाइम में इसको हंड्रेड माइनस एच हाइट ऊपर जाना पड़ेगा, जितने टाइम में, ठीक है। मैंने टाइम को बोला है बच्चों, है ना, जब इस तरीके वाले क्वेश्चन है तो वहां पे आपको टाइम को सेम रखना पड़ता है, क्या टाइम सेम रहेगा दोनों के लिए, जितने टाइम में ये नीचे आएगा उतने ही टाइम में ये ऊपर जाएगा। ये नीचे कितना आया सर एच, ये ऊपर कितना गया हंड्रेड माइनस एच। तो बच्चों थर्ड मीन्स आपका सेकेंड इक्वेशन, क्योंकि एस इक्वल आपका U T plus half A T का स्क्वायर, ए टी का स्क्वायर, है ना। अब आप एक बार बच्चों नीचे वाले के लिए जी आपका पॉजिटिव रहेगा, ऊपर वाले के लिए जी नेगेटिव रहेगा। एक बार आप डिस्प्लेसमेंट इसके लिए एच ले लेना, इसके लिए हंड्रेड माइनस एच ले लेना। इसका इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, इसका इनिशियल वेलोसिटी 25 मीटर पर सेकेंड है। बस अब फिर उसके बाद दोनों को इक्वेशन को बराबर कर दो, ठीक है। वहां से फिर आपका क्वाड्रेटिक बनेगा और फिर आपको सॉल्व करके टाइम की वैल्यू आपको बताना पड़ेगा। फिर आप क्या करोगे, किसी भी इक्वेशन में रख के एच की भी वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है। तो आई होप आप इसको कर लोगे और मुझे फिर कमेंट बॉक्स में बताओगे कि क्या क्या आंसर आपका आया, ठीक है। अगर आपको ये लगेगा कि नहीं सर अभी भी नहीं हुआ मेरे से, तो आप बताना मुझे, मैं इसके लिए फिर से आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है बच्चों। तो बच्चों आई होप आपको आज का वीडियो तो जरूर पसंद आया होगा। क्यों? क्योंकि आपको न्यूमेरिकल से बहुत ज्यादा डर लगता है, लेकिन आज के बाद आपको न्यूमेरिकल करना आ जाएगा। तो आप भी देखो इसको, फिर मिस रिपीट करो और फिर अपने दोस्तों के साथ इसे बहुत ज्यादा शेयर करो, है ना। चैनल ने मिस चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले और ज्यादा से ज्यादा शेयर करे, ठीक है बच्चों। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much and keep learning with ED Academy.